Hello friends, welcome back to my YouTube channel sapna's easy gardening tips. Friends, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि कैसे आप अपने gerbera के प्लांट्स से सीड जो है वो कलेक्ट कर सकते हैं। इसके फ्लावर्स में ही इसके सीड जो होते हैं वो छुपे होते हैं और हम किस तरह से इसके फ्लावर्स से सीड कलेक्ट कर सकते हैं और फिर उन सीड से फ्री में हज़ारों gerbera के प्लांट्स को अपने घर पर ही खुद से ग्रो कर सकते हैं। आप सभी जानते हैं कि gerbera का जो ये प्लांट है इसमें बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग होती है और इसका जब आप प्लांट नर्सरी में लेने जाते हैं तो वो काफ़ी महंगा भी मिलता है, हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर ही इसके सारे प्लांट आते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरा ये जो gerbera का प्लांट है इसमें ये फ्लावर जो है वो पूरी तरह से सूख चुका है, ड्राई हो चुका है। और अगर आप सीड कलेक्ट करना चाहते हैं तो आपको भी इसके प्लांट में ही फ्लावर को अच्छे से सूखने देना है और इसे तोड़ना नहीं है। मैंने इसे तोड़ा नहीं है और ये काफ़ी दिन से इसी तरह से लगा हुआ है और अब आप देख सकते हैं ये जो छोटे-छोटे से वाइट कलर के आपको दिखाई दे रहे हैं जिसमें छोटी-छोटी सी नीचे नोक है और ऊपर वाइट कलर का ये हिस्सा है, ये ही gerbera के बीज होते हैं। इन बीजों को आपको कलेक्ट कर लेना है। कलेक्ट करने के बाद आपको किसी एयर टाइट प्लास्टिक कंटेनर में इसे बंद करके रख लेना है या तो किसी एयर टाइट पॉली बैग में आप इसे रख लीजिए। और आप चाहें तो सिर्फ इसके फ्लावर, इस सूखे हुए फ्लावर को भी आप तोड़ करके आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। बस एयर टाइट कंटेनर होना चाहिए, एयर टाइट पॉली बैग होना चाहिए और आप चाहें तो थोड़ा सा उसमें फंजीसाइड मिला करके रखेंगे तो आपके ये जो बीज हैं वो ख़राब नहीं होंगे। फंजीसाइड नहीं है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। थोड़ी सी लकड़ी की राख आप इसमें डाल देंगे तो भी आराम से हो जाएगा। और अभी मैं आपको थोड़ा सा बता रही हूँ कि किस तरह से आप इसे जर्मिनेट कर सकते हैं। हालांकि अभी इसका मौसम नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दे रही हूँ कि इस तरह से इसके बीजों को आप ले लीजिए। बहुत ज़्यादा अलग करने की कोशिश करेंगे तो इनके टूटने का भी डर रहता है। आपको बस इसे कोकोपीट और सिक्सटी परसेंट और फोर्टी परसेंट आपको लेनी है वर्मी कंपोस्ट और उसमें आप इसके बीजों को इस तरह से डाल दीजिए और ऊपर से पतली सी मिट्टी की लेयर को आप लगा दीजिए। ऐसा आपको सितंबर लास्ट या फिर अक्टूबर के फर्स्ट वीक में करना है। वही जरबेरास को जर्मिनेट करने का सबसे अच्छा टाइम होता है। इस समय मार्च है और इस समय अगर आप करेंगे तो इसके फ्लावर्स से के बीजों से इसके प्लांट को उगने में मतलब काफ़ी प्रॉब्लम होगी, जहाँ तक चांसेस हैं कि इसके जो प्लांट है वो नई ग्रोथ नहीं करेगा। इसका मौसम जब होगा ये तभी अच्छे से ग्रोथ करते हैं, इसलिए आपको सितंबर लास्ट या फिर अक्टूबर के स्टार्टिंग में ही इसके सीड्स को जर्मिनेट करना है और आप अभी इसे कलेक्ट करके रख लीजिए। मैंने आपको सिर्फ एक एग्जाम्पल दिया कि किस तरह से आप इसको जर्मिनेट कर सकते हैं। इसके बीजों को जर्मिनेट करना बहुत ही ज़्यादा ईजी है। बस इसका।
सही टाइम होना चाहिए। अगर सही टाइम पे आप इसे लगाएंगे तो यह अच्छे से प्रोपोगेट हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। इस तरह से आप फ्री में ही gerbera के बहुत सारे हज़ारों प्लांट्स अपने घर पर ही उगा सकते हैं। तो आप भी इसी तरह से इसके बीजों को कलेक्ट करिए और सही मौसम में इसे प्रोपोगेट करिए। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको पसंद आया है तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो अब मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। हैप्पी।